FCPS World के रिवीन कोर्स के अंदर हम आपके concepts clear करेंगे और हम आपको वो tricks बताएंगे कि जिनको याद करके आप exam clear कर सके हैं क्योंकि अब इतना time नहीं है कि हर चीज की detail के अंदर जायर जाए Hepatitis P के psychology का question अकसर exam में आता है और अकसे students इनको गलत करके आते हैं इसको याद करने का एक basic तरीका यह है कि हमें पता है कि जब भी कोई infectious agent body के अंदर जाता है body उसको detect करती है वो replicate करता है antibodies बुनती है और eventually patient heal कर जाता है तो body जब heal करता है या immune होता है previous infection की विजए से या पर immune करता है vaccination की विजए से तो उसमें हमार पास antibodies है वो हमार पास anti-HPS जो होगी वो positive है ठीक हो गया दूसरी चीज यह हमक्सित देखते हैं कि HP SAG है HP EAG होती है इनका मतलब क्या होता है basically जो AG होता है इसका मतलब होता है antigen HP जो है यह hepatitis virus को represent करे रहा है और जो यहां पे S या E है S for surface होता है यहां पे लिखावा भी है S for surface और E for envelope है hepatitis B surface antigen, hepatitis B envelope antigen ठीक है जब virus body के अंदर गया उसने replication start की replication में अगर हम virus के structure देखें तो इसके उपर हमार पास surface पर antigen होते हैं फिर उसके बाद हमार पास envelope के antigen होते हैं और center में हमार पास score होता है हमार पास यह सब चीजे जो है न divide करती है जब replicate करती है, जब यह चीज़ा हमार पास replicate करती है उसके बाद यह चीज़ें एक मिलती है और यह नई virus बनाती है जो हमार पास infection होती है वो continue रहती है तो हमारी पास acute infection हो या chronic infection हो उन दोनों के बाथ है हमारी पास जो surface antigens होंगी हमारी पास positive होंगे यह हमारी पास replicate करें रहे हूंगे था है acute infection रिपीचिन आपपी को भी surface antigens है envelope positive है chronic में surface antigen होज़ा है और envelope anti gerçekten स्थियर पोज़ा है उसको receptor detect करता है यहाँ पर receptor पर यह लगा है, receptor ने detect किया और उसके खिलाफ antibodies बनाना शुरू कर दी, ठीक है? अब जो antibodies बनती हैं हमें पता है कि acute phase scan गंदे जो antibodies बनती हैं वो हमार पास IgM antibodies बनती हैं उसके बाद chronic phase कि गंदे हमार पास antibodies बनती हैं वो IgG antibodies बनती हैं तो acute infection होगी, detection होई antibodies जो बनेगी वो NTHPC और chronic phase scan गंदे हमार पास बनेगी IgG यह basically C जो है वो core को represent कह रहा है इसको याद करने का तरीका यह है यह मैं आगे आपको बताता हूं कि इसको किन निमानेक्स हम याद करेंगे अच्छा एक चीज़ जो important हमार पास है वो यह है कि NTHPC जो है वो positive IVI हमारे पास immune from previous infection में ठीक है क्योंकि अगर हम core DNA डालेंगे तो antigen भी replicate करेंगे कि DNA के अंदर coding होती है antigen बनाने के भी और DNA में coding होती है कि उसका जो अपना DNA है उसको multiply करने के भी तो patient को तो actual infection हो जाएगी तो हम vaccination के अंदर जाना सिर्फ हम लोग antigens टालते हैं और जो actual infection होती है उसके अंदर core जाती है तो antihpc hepatitis core के खिलाब antibodies बनेंगी वो सरक हमारे पास बनेंगी जब patient disease होने के बाद actual disease होने के बाद लाइक आप यह कहलें के heal हुआ होगा या immune हुआ होगा ठीक है तो एक और चीज हमने जो याद करनी है वो यह रखनी है कि जो surface antigens है न यह सबसे पहले detect होते हैं body sorry body के अंदर जब भी जिसमां से मैं आपको बताया था जो हमारे पास surface antigens होते हैं वो receptors को लगती है और उसके बाद antibodies बनती है तो surface antigens का मतलब यह है कि active infection है एक चीज़ी है दूसरी चीज़ी है कि जो envelope होते है न जितने कि ज्यादा easy to spread है इसका निमोनिक यह है इफार envelope इफार easy to spread as for surface as for body can see the hepatitis virus as a c as a surface anti-hps का जो निमोनिक है वो anti-sick यानि के बंदा हील हो गया है अगर दुबारा अगर बंदे में hepatitis B की virus आती है तो हमारे पास antibodies मौझूद ने जो इसको counter करेंगी और जब भी हमारे पास score आएगा तो इसका मतलब यह है कि actual disease आई थी जिस नहीं से यहां पर आए NTHPC positive आई है previous infection के बाद है अब FCPS part 1 में जो questions आते हैं आप यह देखें कि हमारी स्लाइट के दें जो green से चीज़े लिखें ही होंगी वह अगस पास पेपर से हमने ली निया है अब question आया है patient with hepatitis B and increased risk of transmissibility transmission हमें यह पता है कि जब transmission होती है इसका मतलब है envelope बंद रहे है serology विल छो आपको options देखने की ज़रूरत ही नहीं है आपको यहीं से पता लग गया है कि HPEAG positive आएगा body gender तो देखें HPEAG positive है क्योंकि envelope बंद रहे है for transmission transmission के लिए भूई के HPEAG positive होगा ठीक है HPEAG positive है anti-HPSAG negative होगा फिर अगरस में question आया है patient with known hepatitis B infection came with HPSAG positive हमें पता है S surface ने detect किया यानि कि active infection है HPEAG है इसका मतलब है replication भी हो रही है body के लिए और HPCAB IgM positive इसका मतलब है कि acute phase में चल रहा है diagnosis के option में हमारा पास acute hepatitis था तो यह हमारा पास actual diagnosis है अब एक question जो CPSP में अकसर आता है वही आता है कि हम hepatitis B का virus load किस तरह से detect करते है वाइरस load को detect करने के लिए आप एक चीज़ याद रुखें कि जो load है ना वह depend करता है हमारा पास number of api canning के viruses कितनी ज्यादा है तो उसको हम किस तरह से detect करते हैं उसको हम virus का जो DNA जितना ज्यादा है ना वह हम PCR करवाते हैं हम DNA को mirror करते हैं और DNA से हमें पता लग जाता है कि virus का जो load है वह कितना है अगर आपको यह lecture हमारा पसंद आया है तो आप हमारा review course जोइन कर सकते हैं जो कि 20th November से start हो रहा है और यह live interactive lectures होंगे आपको कोई question है तो वो इसको answer किया जाएगा इसमें हम most important golden points को discuss करेंगे most important important high-end concepts को discuss करेंगे हम past papers को discuss करेंगे most repeated questions को discuss करेंगे इसकी जो fee है यह है 1000 रुपीस यह 8 days का course है जिसके लिए 7 days classes होंगी अगर आप लोग interested है तो register करेंगे आपको करेंगे आपको करेंगे